नमस्कार दोस्तों, मैं DK Gautam अपने YouTube channel GS study dot in में आपका स्वागत है। आप मेरे थंबनेल को देखकर पहचान ही गए होंगे कि आज हम क्या पढ़ाने वाले हैं। तो आज हम लोग आज हम लोग क्लास टेंथ के चैप्टर दस मछली कहानी के Objective Question को आज कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और सिर्फ ये Objective Question चैप्टर दस का ही होगा, सिर्फ मछली कहानी का ही क्वेश्चन हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए, जो भी लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी वीडियो, जो भी मतलब कि क्लास के वीडियोज आपको दिए जाएंगे जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए, ठीक है। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो पहला है, नौकर की कमीज नामक उपन्यास किसकी रचना है? नौकर की कमीज नामक एक उपन्यास है जिसकी रचना यानी जिसकी रचयिता, जिसके लेखक कौन है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए है कैलाश वाजपेयी की, ऑप्शन नंबर बी है विनोद कुमार शुक्ल की, ऑप्शन नंबर सी है अशोक वाजपेयी की और ऑप्शन नंबर डी है अमरकांत की, ठीक है। तो इसका सही जवाब होगा विनोद कुमार शुक्ल की, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है मछली है। देखिए मछली जो चैप्टर के मेरा नाम है मछली, वो क्या है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए कहानी, ऑप्शन नंबर बी है निबंध, ऑप्शन नंबर सी है शिक्षा शास्त्र और ऑप्शन नंबर डी है ललित निबंध, ठीक है। तो इसका जो दो का सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कहानी, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है झोले में कितनी मछलियाँ थी, ठीक है। झोले में जो पिताजी जो बाजार गए थे मछली खरीदने के लिए, तो झोला में मछली कितनी थी, इस चीज़ को हम लोग को जानना है। तो ऑप्शन नंबर ए है दो, ऑप्शन नंबर बी है चार, ऑप्शन नंबर सी है तीन, ऑप्शन नंबर डी है पाँच, ठीक है। तो इसका सही जवाब जो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है ना। झोले में तीन मछलियाँ थी, ठीक है। चलिए हम लोग आगे नंबर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। तो क्वेश्चन नंबर चार है संतू कांप रहा था। संतू जो था वो कांप रहा था, कैसे कांप रहा था? ऑप्शन नंबर ए है डर से, ऑप्शन नंबर बी है ठंड से, ऑप्शन नंबर सी मछली देखने से, ऑप्शन नंबर डी मार पड़ने से, ठीक है। तो चार का जो सही जवाब होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर बी ठंड से, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम पाँच की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो पाँच नंबर है, जो मछली मर जाती है उसके आँखों में झांकने पर झांकने से अपनी परछाई नहीं दिखती, ऐसा कौन कहता है? यानी कहने का मतलब है यहाँ पे कि जब मछली मर जाती है तो उसकी आँखों में आदमी का परछाई नहीं दिखता है, यह बात किसने कहा था? ऑप्शन नंबर ए दीदी, ऑप्शन नंबर बी म-, B mummy, option number C पापा, ऑप्शन नंबर डी दुकानदार। तो इसका सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, दीदी ने ही बच्चों को ये जानकारी दी थी कि जो मछली मर जाती है उसके आंखों में आदमी का परछाई नहीं दिखता है। ठीक है, चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। तो क्वेश्चन नंबर छः है, मछली अभी कट जाएगी ऐसा किसने कहा? यानी ऐसा किसने पूछा कि मछली अभी कट जाएगी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर छः की हम अगर ऑप्शन की बात करते हैं तो ए में है संतू, बी में है दीदी, सी में है पापा और डी में है मम्मी। ठीक है ना, तो छः का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर आपका होगा ए, ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है। ठीक है, चलिए हम उसके बाद आगे नंबर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर अगर हम बात करते हैं सात की, तो क्वेश्चन नंबर जो सात है वो सात नंबर क्वेश्चन है, पेड़ पर कमरा किसकी रचना है? देखिए दोस्तों, ये जो पेड़ पर जो कमरा ये किसकी रचना है? तो ऑप्शन नंबर ए है Vinod Kumar Shukla, option number B है अशोक वाजपेयी, ऑप्शन नंबर सी है अमरकांत और ऑप्शन नंबर डी है यतीन्द्र मिश्र। ठीक है, तो सात का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा विनोद कुमार शुक्ल। ठीक है, विनोद कुमार शुक्ल। चलिए क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं आठ की। तो क्वेश्चन नंबर आठ जो है, मछली कौन खाता था? यानी घर में जो मछली खरीदी गई थी, जो तीन मछलियाँ खरीदी गई थी, वो घर में मछली खाते कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है मम्मी, ऑप्शन नंबर बी है पापा या पिताजी भी आप बोल सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी है ए एवं बी दोनों, और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो आठ का जो सही जवाब होगा इसमें से ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है, यानी घर में मछली पिताजी खाते हैं बच्चों के, या पापा बोल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर अगर नौ की बात की जाए तो क्वेश्चन नंबर नौ है, मछली शीर्षक कहानी, मछली शीर्षक कहानी कहानीकार विनोद कुमार शुक्ल के किस कहानी संग्रह से ली गई है? यानी ये मछली जो हम लोग जान रहे हैं ये विनोद कुमार शुक्ल के द्वारा लिखा हुआ एक कहानी संग्रह किस मतलब की पात्र से यानी किस कहानी से लिया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए है पेड़ पर कमरा, ऑप्शन नंबर बी है महाविद्यालय, ऑप्शन नंबर सी है मानसरोवर और ऑप्शन डी है कोठरी की बात। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी महाविद्यालय से लिया गया है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बात करते हैं आपको दस नंबर की। तो क्वेश्चन नंबर दस है, पिताजी ने बाजार से कितनी मछलियाँ खरीदी थी? तो ये क्वेश्चन दो बार आ चुका है, तो मैं इसको बता देता हूँ, इसका आंसर जो है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए है तीन, ऑप्शन नंबर बी है चार, ऑप्शन नंबर सी है दो और ऑप्शन नंबर डी है पाँच। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं ग्यारह नंबर, परिवार के नौकर का क्या नाम था? उस परिवार में संतू था, भंगू था, नरेन था, पिताजी थे, दीदी थी। तो इस परिवार के नौकर का क्या नाम था? तो option number A Santu, option number B Mahantu, option number C Bhangu, option number D Naren. ठीक है, तो इसका जो सही जवाब आपको होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, घर के नौकर का नाम भंगू था। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की, नरेन कौन था? यानी नरेन जो था ये कौन था? तो ऑप्शन नंबर ए है नौकर, ऑप्शन नंबर बी है कथकार का भाई, ऑप्शन नंबर सी कथकार का दोस्त, ऑप्शन नंबर डी दीदी का प्रेमी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, दीदी का प्रेमी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम तेरह की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है मोहरा क्या है? देखिए मोहरा क्या है, ये शब्दार्थ का ये अर्थ है। मोहरा का अर्थ ए में है इमारत, बी में है जंगल, सी में पर्वत और डी में नदी। ठीक है, तो मोहरा का अर्थ जो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी नदी होगा। बिल्कुल करेक्ट जवाब। चलिए हम आगे नंबर क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं चौदह की, कहानीकार के छोटे भाई का क्या नाम है? यानी कहानीकार के छोटे भाई का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है भंगू, ऑप्शन नंबर बी है जग्गू, ऑप्शन नंबर सी है संतू, ऑप्शन नंबर डी है दीनू। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा भंगू। ठीक है ना, भग्गू था। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की अगर बात की जाए, किसके किसको घर में मछली गोश्त बनाना अच्छा नहीं लगता था? यानी घर में मछली गोश्त बनाना किसको अच्छा नहीं लगता था? ऑप्शन नंबर ए माँ को, ऑप्शन नंबर बी पिताजी को, ऑप्शन नंबर सी संतू को, ऑप्शन नंबर डी भंगू को। ठीक है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा माँ को। ठीक है ना। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की। तो क्वेश्चन नंबर जो सोलह जो है, घर में घुसे तो साले के हाथ पैर तोड़कर बाहर फेंक देना, ऐसा किसने कहा था? दोस्तों जब आप चैप्टर को पढ़ेंगे तो ये पॉइंट आपके बुक में स्पष्ट लिखा हुआ है कि घर में घुसे तो साले के हाथ पैर तोड़कर बाहर फेंक देना, यह किसने कहा था? ए में है भंगू, बी में है संतू, सी में है माँ, डी में पिताजी। इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, पिताजी ने कहा था। ठीक है ना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह की अगर बात की जाए, संतू मछली लेकर क्यों भागा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपको, ये VVI Question है। ठीक है ना। संतू मछली लेकर क्यों भागा? ऑप्शन नंबर ए बेचने के लिए, ऑप्शन नंबर बी खाने के लिए, ऑप्शन सी काटने के लिए, ऑप्शन नंबर डी कुएं में डालने के लिए। इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, कुएं में डालने के लिए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन बात करते हैं आपको अठारह की, पिताजी ने अठारह नंबर क्वेश्चन है, पिताजी ने किसको मारा था? ऑप्शन नंबर ए दीदी, ऑप्शन नंबर बी माँ को, ऑप्शन नंबर सी संतू को, ऑप्शन नंबर डी भंगू को। तो दोस्तों मैं आपसे एक क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, कितने लोग हमें कमेंट में बताते हैं कि इसका सही जवाब क्या होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बात करते हैं उन्नीस की। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भंगू संतू के पीछे पीछे क्यों भागा? यानी भंगू जो थे वो संतू के पीछे क्यों भागा, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन नंबर बात कर, ऑप्शन नंबर की बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर ए है संतू को मारने के लिए, संतू को बुलाने के लिए, सी में मछली छीनने के लिए, डी में संतू को समझाने के लिए। इसका सही जवाब होगा जो ऑप्शन नंबर सी होगा, मछली छीनने के लिए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की। तो क्वेश्चन नंबर बीस है, मछली कहानी में किस वर्ग का जीवन वर्णित है? यानी मछली कहानी में किस वर्ग के जीवन का वर्णन किया गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए उच्च वर्ग का, ऑप्शन नंबर बी मध्यम वर्ग का, ऑप्शन नंबर सी निम्न मध्यम वर्ग का, ऑप्शन नंबर डी निम्न वर्ग का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो आपको यहाँ पे बीस जो है क्वेश्चन, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी निम्न मध्यम वर्ग का, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन हम बात करते हैं इक्कीस की। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस जो है, संतु नरेन आपस में कौन है? इन संतु और नरेन जो हैं वो आपस में क्या हैं? ए में भाई भाई, बी में चाचा भतीजा, सी में भाई बहन, डी में जीजा साला। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए भाई भाई, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन बात करते हैं हम बाईस की। तो क्वेश्चन नंबर बाईस है, विनोद कुमार शुक्ल कहानीकार उपन्यासकार के अलावा और क्या है? यानी विनोद कुमार शुक्ल तो एक कहानीकार हैले हैं, उपन्यासकार हैं ही, इसके अलावा और क्या है, ठीक है। ए में कवि, बी में नाटककार, सी में आलोचक, डी में राजनेता, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो बाईस नंबर क्वेश्चन है, इसका जो सही जवाब आपको होगा सो हो जाएगा डी राजनेता, ठीक है ना। ये राजनेता भी है, ठीक है, पॉलिटिशियन यानी राजनीति करने वाले। चलिए क्वेश्चन नंबर बात करते हैं हम लोग तेईस की। तो क्वेश्चन नंबर तेईस जो है, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कब हुआ था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन नंबर ए एक जनवरी 1936 को, बी में है एक जनवरी 1937 को, सी में है एक जनवरी 1938 को और डी में है एक जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को। सो आपका तेईस का जो आंसर होगा सो होगा बी नंबर एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस को, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? Option number A Rajnandgaon, Rajnand Chhattisgarh, B में है दुर्ग छत्तीसगढ़, सी में नेउरा Bihar और डी में है नालंदा Bihar, ठीक है ना। तो इसका जो सही जवाब होगा, जो क्वेश्चन नंबर चौबीस का जो सही जवाब होगा ये होगा option number A Rajnand Chhattisgarh, ठीक है ना, छत्तीसगढ़ में इनका जन्म हुआ था।
चलिए क्वेश्चन नंबर बात करते हैं हम लोग पच्चीस की। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पच्चीस है, निराला सृजन पीठ में अतिथि साहित्यकार के रूप में कब से कब तक रहे? ध्यान दीजिएगा, विनोद कुमार शुक्ल जो हैं, जो इस पाठ के लेखक हैं, ये मतलब कि निराला सृजन पीठ में अतिथि साहित्यकार भी रहे थे। तो हमें बताना है कि ये कब से कब तक इस पद पर इन्होंने कार्यरत रहे, इस पद पे बने रहे, ठीक है। तो ए में है 1988 से 1990, बी में है 1990 से बानवे, सी में है उन्नीस सौ बानवे से चौरानवे और डी में है उन्नीस सौ चौरानवे से छियानवे, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा पच्चीस का, सो होगा उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ छियानवे, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस की बात की जाए तो शुक्ला जी की कहानी संग्रह है। शुक्ला जी जो कहानी संग्रह लिखे हैं वो कौन है? ए में है नौकर की कमीज, बी में है दीवार में एक खिड़की रहती थी, सी में खिलेगा तो देखेंगे और डी में पेड़ पर कमरा। इसका छब्बीस का जो सही जवाब होगा दोस्तों सो होगा ऑप्शन नंबर डी, पेड़ पर कमरा, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो का पसंद आया होगा। आप हमें मतलब कि अगर सब्सक्राइब, शेयर, लाइक, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए कि उनको भी ये मतलब कि वीडियो इनको प्राप्त हो और ये भी इनसे फ़ायदेमंद हो, ठीक है।